साथियों नमस्कार, आपका स्वागत है C I E T N C E R T के इस लाइव interactive कार्यक्रम में, जिसे आप देख सकते हैं SWAYAM Prabha के किशोर मंच चैनल पर और हमारे YouTube channel NCERT official पर एकदम लाइव। आपके साथ मैं जुड़ चुका हूं रक्षित, और हमें पता है कि हमारे दर्शकों के मन में कई सारे सवाल आते हैं, काफी सारी जिज्ञासाएं होती हैं, प्रश्न उठते हैं, तो वो आप हम तक पहुंचा सकते हैं हमारे निःशुल्क फोन नंबर्स एक आठ शून्य शून्य एक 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 दो छः पाँच और एक आठ शून्य शून्य एक एक दो एक नौ नौ पर हमें कॉल करके, और ईमेल करने का जरिया है C I E T dot Kishore Manch at Gmail dot com, जहां पर आप अपनी कृतियां भी हमें भेज सकते हैं। और लाइव चैट जो हमारे यूट्यूब वीडियोस के नीचे चल रही होती है, वहां पर लाइव इंटरेक्शन का हिस्सा बन सकते हैं, अपने सहपाठियों, अपने साथियों के साथ में वहां पर डिस्कशन का हिस्सा बन सकते हैं और सवाल हमारे से आप वहां। और अब हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं प्रसिद्ध कथाकार Faneeshwar Nath Renu की कालजयी रचना Samvadia के ऊपर ये सत्र, और हमारे ज्ञानवर्धन के लिए हमारे साथ हैं प्रोफेसर लालचंद राम। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद, धन्यवाद।
तो सर, आज हम क्या जानने वाले हैं, क्या हम इस कथा को पूरा करेंगे?
Samvadia के कथा के बारे में चर्चा करेंगे। कथा को तो बहुत संक्षेप में, उसकी कथा वस्तु को संक्षेप में रखेंगे, इसके आलोचनात्मक पक्ष को ज़्यादा रखेंगे, क्योंकि कहानी तो कोई भी पढ़ लेता है, समझ लेता है, लेकिन कहानी के अंदर जो कुछ छिपा हुआ है, जो लेखक कहना चाहता है, वो महत्वपूर्ण पक्ष है, उसको उद्घाटित करेंगे शायद आज हम।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
जी,
तो सर शुरू करते हैं।
ठीक है। दर्शकों नमस्कार। आज हम Faneeshwar Nath Renu की मशहूर कहानी Samvadia पर चर्चा करेंगे।
हम्म।
Samvadia, जैसा कि शीर्षक ही है, Samvadia, संवाद लाने ले जाने वाला, संदेश वाहक कह सकते हैं इसको। चूँकि संवाद ले जाने लाने की परंपरा अगर आप भारतीय साहित्य में, भारतीय दर्शन देखेंगे तो कालिदास के समय से बादल संवाद ले जाने ले आने का काम करते थे।
जी।
उसके बाद कबूतरों से संवाद पहुंचाया जाता था, चिड़ियों के माध्यम से जाता था।
हम्म।
कई बार अगर घर की मुड़ेर पर अगर कागा या कौआ आके बैठता था तो लोगों को लगता था कि कोई आने वाला है, कोई अतिथि आने वाला है। तो इस तरह से ये हमारे देश में ये परंपरा रही है।
जी।
लेकिन Samvadia एक व्यक्ति है जो एक जगह से संवाद लेकर के दूसरी जगह जाता है, और वह संवाद सिर्फ लाता ले जाता नहीं है, बल्कि संवाद जिस भाव में, जिस अर्थ में, जिस संवेदना के साथ कहा गया है, उसी कामा फुल स्टॉप सहित उसी संवेदना और उसी भाव के साथ पहुंचाने का काम है Samvadia का।
हम्म। हम्म।
यह Samvadia हालांकि कहानी आज़ाद भारत के बाद की है, लेकिन डाक व्यवस्था फिर भी पूरे भारत में थी, चारों तरफ डाक की सुविधाएं थी। लेकिन जब इस Samvadia को पता चला कि उसको बड़ी हवेली से, बड़ी बहुरिया से का संवाद लेके जाना है, तो आश्चर्य में पड़ गया।
जी।
उसको लगा कि डाक की तो व्यवस्था है, ऐसा क्या है जो मेरी ज़रूरत पड़ गई संवाद ले जाने की, लगता है कुछ गुप्त समाचार होगा। तो उसको लगता है कि कुछ गुप्त समाचार होगा इसलिए उसकी ज़रूरत पड़ी है। तो वो गुप्त समाचार इस तरह का कि भाई चांद और सूरज को भी पता नहीं चले, पंछी परेवा को भी नहीं मालूम हो, इसलिए वह तैयार होता है और सोचता है कि संवाद लाना ले जाना कोई आसान काम थोड़ा है। आसान काम होता तो हर कोई Samvadia नहीं हो जाता।
जी। हम्म।
Samvadia तो वही हो सकता है जो मर्म को समझ सकता है, संवाद के मर्म को समझ सकता है, उसके भाव को समझ सकता है और उसी तरह से उसी मर्म को, संवेदना को, भाव को एज it is, जस का तस, जहाँ जाना है वहाँ पहुँचा जा पहुँचा सकता है। तब वह तैयार होता है और जैसे ही बड़ी हवेली के पास पहुँचता है, ड्योढ़ी पर पहुँचने के बाद अंदर जाता है तो देखता है कि बड़ी बहुरिया सूपा में अनाज लेकर के, धान लेकर के फटक रही है।
हम्म।
और वो इशारा कर देती हैं बड़ी बहुरिया कि Samvadia, Samvadia का नाम है हरगोविंद, कि हरगोविंद ये पीढ़ी ले लो, बैठ जाओ। तो वो थोड़ी देर तक देखता है और फिर वो उसके मन मस्तिष्क में गूंजने लगता है कि कभी यहाँ इस हवेली में, बड़ी हवेली में हजारों लोग, हजारों नौकर चाकर मजदूर काम करते थे। यहाँ बड़ी बहुरिया के हाथ में मेहंदी लगाने का काम जो नाइन करती थी, वो मेहंदी लगा करके अपने घर परिवार का पालन करती थी। आज बड़ी बहुरिया इस संकटग्रस्त दशा में सूपा में स्वयं अनाज लेकर के फटक रही है। साथ ही वो देखता है कि वहाँ मोदियाइन आई हैं जो सेठ साहूकार रही हैं, जिनके यहाँ से कर्ज या उधार का सौदा इनके यहाँ बड़ी बहुरिया के यहाँ आता रहा है। तो वह भी अपना बकाया वसूलने के लिए वहाँ आ जाती हैं। ये देखता है और इसके बाद बड़ी बहुरिया बात संवाद नहीं कर पाती हैं क्योंकि इन दोनों के बीच में गुप्त संवाद ले जाना है। इसलिए वो कहता है कि मोदियाइन काकी, आपने तो बड़ा काबुली कायदा आपने ढूंढा है वसूली का। तो फिर वो नोक झोंक होती है मोदियाइन में और इसको Samvadia में। Samvadia को भला बुरा वो कहती हैं मुँह से और कौन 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 सी गाली वो अपनी लोकल भाषा में देती हैं। खैर, इसके बाद वो कहती हैं कि आज मैं पैसा लेके ही जाऊंगी। जिद करती हैं, फिर बाद में धीरे धीरे वो चली जाती हैं और Samvadia बड़ी बहुरिया से कहता है कि बड़ी बहुरिया बताइए क्या संवाद लेके जाना है। बड़ी बहुरिया की हालत देख करके Samvadia समझ में, Samvadia को समझ आता है कि बड़ी बहुरिया की स्थिति ठीक नहीं है और कहती है बड़ी बहुरिया की, हरगोविंद भाई तुम हमारा संवाद लेके जाओगे? और कहते हुए उनकी आंखें डबडबा गईं और उसी डबडबाई आंखों में हरगोविंद की आंखें भी डबडबा गईं कि बड़ी बहुरिया कुछ ऐसी बात कहना चाहती हैं जो निहायत ही बहुत पीड़ादायी होगी। आज कहती हैं आज ही तुम्हें लेके जाना है। और संवाद क्या है? कहती हैं कि माँ से जाके कहना कि मैं भाई भाभी के नौकरी करके, उनकी चाकरी करके अपना पेट पाल लूँगी, उनके बच्चों का जूठन खा के एक कोने में पड़ी रहूँगी, मैं बथुआ साग खा करके कब तक जीऊँ, कैसे जीऊँ, किसके लिए जीऊँ। यह बात सुन करके हरगोबिंद का मन विचलित हो जाता है कि बड़ी बहुरिया की यह दशा, कभी यहाँ हजारों नौकर चाकर हुए थे तो होते थे और आज यह स्थिति है, इसलिए वह ये संवाद लेकर के चलता है। और बड़ी बहुरिया अपने आंचल के खूंटे से पाँच रुपया कटा फटा जैसा पुराना सा खूंटे से खोल करके देती हैं और Samvadia कहता है नहीं बड़ी बहुरिया रहने दीजिए, मैं इंतजाम कर लूँगा। वह चला जाता है। संवाद लेके जाने के लिए उसको चूँकि जलालगढ़ से कटिहार जाना है, कटिहार से बिंगपुर जाना है, कटिहार जंक्शन से उसको दूसरी ट्रेन लेनी है बिंगपुर थाने के लिए, जहां बड़ी बहुरिया का मायका है। वो जाता है धीरे धीरे और बड़ी बहुरिया का यह संवाद वो याद करते जाता है कि बड़ी बहुरिया ने क्या कहा था, कैसे कहा था, उसका मर्म क्या है, उसकी दुख और पीड़ा क्या है। उस दुख पीड़ा को वह स्वयं महसूस करता है, अनुभव करते हुए जाता है, याद करते हुए जाता है कि वह पीड़ा, वह दर्द जस का तस बना रहे तभी जाकर के वो कह पाएगा। कटिहार जंक्शन पहुंचता है, वहाँ से फिर बिंगपुर थाना का गाड़ी दूसरी मिलती है, पूछता है इनसे उनसे। कटिहार जंक्शन पहुंचता है तो लगता है कि आज़ाद भारत के बाद आ, कुछ आधुनिकता आई है या सुराज आया है, क्योंकि कटिहार जंक्शन की आ, का परिदृश्य बदला हुआ है आज़ादी के पहले का और आज़ादी के बाद का।
जी।
यानी ये ये संकेत दिख रहा था आसपास के परिवेश से कि जैसे कि अनाउंस हो रहा था कि कौन सी गाड़ी कहाँ जा रही, कौन सी गाड़ी कहाँ जा रही, कुछ ऑटोमेटिक सिस्टम था इस तरह का था। तो वो समझ गया था कि भाई बदलाव बहुत आया है आज़ादी के बाद से।
जाता है, उस गांव पहुंचता है, क्योंकि मैं कहानी को कथावस्तु को संक्षेप में बताऊंगा क्योंकि बातें बहुत विस्तार में करनी है। वो पहुंचता है और पहुंच करके जब बड़ी बहुरिया के मायके पहुंचता है विंगपुर, तो संवाद लेके जाता है और जैसे उस गांव में पहुंचता है लोगों ने कह दिया अरे जलालपुर का Samvadia आया है, जलालगढ़ का Samvadia आया है, जलालगढ़ का Samvadia आया। तो Samvadia को जान करके लोग पूछते हैं भाई क्या है। तो जैसे ही बड़ी बहुरिया के मायके के पास पहुंचता है, माँ पूछती हैं कि हरगोविंद कोई संवाद लाए हो? यह सीधे सीधे हरगोविंद मुकर जाता है, कहता नहीं मैं तो यहीं सिरसिया गांव में आया था और मुझे लगा कि जा रहा हूं तो इधर से कुछ संवाद लेते हुए जाऊं, हालचाल लेते हुए जाऊं, इसलिए मैं आ गया था। जबकि उसका काम था, संवाद उस बड़ी बहुरिया ने दिया था, संवाद को पहुंचाना था, और वहां वो कह रहा कि नहीं कोई संवाद नहीं है। अब यहाँ कहानी में एक गैप आता है कि जिस काम के लिए हरगोबिंद Samvadia जाना जाता है वह वह काम ईमानदारी से वहाँ क्यों नहीं कर पाया। जबकि गांव में Samvadia को लेकर के एक मान्यता है कि Samvadia निठल्ला है, अकर्मण्य है, कुछ नहीं करता है। अगर कोई औरत उसको मीठी भाषा में, मीठी बोली में कुछ कह दे तो संवाद ले जाने को तो संवाद ले जाता है, वो पेट भर खाता है, अफर कर माने डट कर खाता है, अफर कर सोता है। इस तरह की नकारात्मक मान्यता Samvadia को है, Samvadia के प्रति है समाज में। लेकिन Samvadia वहाँ पहुँचता है, जलपान के लिए कहा जाता है, जलपान करते समय भी बड़ी बहुरिया का वह दुख उसे याद आता है और माँ पूछती हैं कि मैं तो चाह ही रही थी कि बबुआ जाएं और बेटी को लिवा के आएं, अब वह किसके सहारे वहाँ रहेंगी, क्या बचा है। एक नौकर था वो भी भाग गया, एक गाय है वो भी ही करती है, तो किस लिए वहाँ रहेंगी, मैं तो चाह रही थी कि बुलवा लूँ यहीं रहे। तो ये कहता है, Samvadia भी कहता है, बड़ी बहू जी, माता जी, बड़ी हवेली तो बड़ी हवेली है, सवांग नहीं है तो क्या हुआ, बड़ी आनंदी है, आराम से बड़ी बहुरिया हैं, गांव है, समाज है, सारा कुछ कहता है, मन बहलाता है उनका कि बड़ी बहुरिया का दुख तकलीफ कहीं यहाँ प्रकट न हो पाए। इस तरह से फिर शाम को उसको भोजन आता है, भोजन आता है करने के लिए कि भाई कुछ खा लो। Samvadia खाना देखता है और सोचने लगता है कि बड़ी बहुरिया बथुआ साग खा रही हैं और मैं यहाँ पांच तरह का, दस तरह का पकवान खाऊं। उसकी अंतरात्मा गवाही नहीं देती है कि वह भोजन करे और कहता है, बहाना करता है कि मत माँ जी मैं तो जलपान पांच बार जलपान किया है। तो माँ जी कहती हैं अरे तुम नौजवान आदमी हो, जलपान तो पाँच नहीं दस बार कर ले, इसके बाद भी लोग एक थाली भात खाते हैं। खैर वो खाना नहीं खाता है, वहाँ संवाद कह नहीं पाता है। बड़ी अंतर्मन, उसकी अंतरात्मा में कई सारे प्रश्न, कई सारे कौतूहल चलते हैं और वो संवाद जिसके लिए गया था वह संवाद कह नहीं पाता है। फिर वहाँ से वो कहता है कि माताजी अब मुझे जाना है दूसरे दिन। फिर वो रात में उसको नींद नहीं आती है, बार बार वही बड़ी बहुरिया का संवाद, बड़ी बहुरिया की दशा, अपने गांवपुर समाज की मर्यादा, ये सब सवाल उसके मन में उसको बेचैनी पैदा करते हैं। वह कह नहीं पाता है। सम, फिर संकल्प लेता है कि मैं सुबह माँ जी से सारे संवाद कह दूंगा, बड़ी बहुरिया का जिस संवाद लेके, जो संवाद मैं लेके आया हूँ। वो कह नहीं पाता है, उसके मन में अंतर्द्वंद होता है। फिर वह वहाँ से कहता है कि मुझे आज ही जाना है। तो माता जी कहती हैं, बड़ी बहुरिया की माँ, कि Samvadia तुम्हें जाना था तो एक दो दिन रह जाते, मैं दही चूड़ा दे देता। खैर दही तो नहीं हो पाई है, लेकिन बासमती धान का कुछ चूड़ा है, चिड़वा, तुम लेते जाना बड़ी बहुरिया के लिए। और दूसरे दिन वह गट्ठर अपनी बगल में दबाए वहाँ से निकल जाता है। निकल के आता है विंगपुर से कटिहार जंक्शन आता है ट्रेन से, और कटिहार जंक्शन से उसके पास पैसा नहीं। हालांकि बड़ी बहुरिया के भाई ने कहा था कि ये लेते जाओ, कुछ राह खर्चा, राह भाड़ा भाड़ा खर्च ले जाओ। उस समय भी Samvadia मना कर देता है भाड़ा खर्च लेने से, नहीं इंतजाम हो जाएगा, आप सब कुछ है अपने पास, कोई दिक्कत नहीं है। ये कह कर के वहाँ से भाड़ा खर्च नहीं लेता है और उसके रास्ते में भाड़ा खर्च सचमुच ख़त्म हो जाता। कटिहार से जलालगढ़ जलालगढ़ काफ़ी दूर है और वहाँ से वह सोचता है कटिहार से कि छोड़ो, कौन ट्रेन में कोई पकड़ लेगा, पैसा नहीं है, टिकट नहीं है, वो पैदल ही चल देता है। यह है उसकी दशा, दुर्दशा, अंतर्दशा Samvadia की। वो Samvadia इतना व्यथित है कि एक तो खाया पिया नहीं, चिड़वा तो लिया हुआ है लेकिन बड़ी बहुरिया का है, भूख प्यास से तड़पते हुए वो बेहोश हो जाता है गांव पहुंचते पहुंचते, लेकिन उस चिड़वा को वो हाथ नहीं लगाता है, साथ ही रखता, लेके खाता नहीं है उसको। इसके बाद बेहोश हो जाता है और फिर बड़ी बहुरिया, और जब उसका होश आता है तो देखा कि बड़ी बहुरिया उसको दूध पिला रही हैं और उस समय कहता है रोते हुए उसका बड़ी बहुरिया का पाँव पकड़ करके कि बड़ी बहुरिया, मैं आपका संवाद नहीं कह सका, मुझे माफ़ करो बड़ी बहुरिया, मैं अब निठल्ला नहीं रहूँगा, अब मैं बड़ी बहुरिया आप माँ हैं, मेरी माँ हैं, पूरे गांव की माँ हैं, अब मैं निठल्ला नहीं करूँ रहूँगा, आपके सारे काम करूँगा, आप गांव की माँ हैं, हमारी गांवपुर समाज की मर्यादा है, आप अकेली नहीं हैं, हम सब आपके साथ हैं। इस तरह से कहानी की कथा वस्तु संक्षेप में हमने कह दी। लेकिन इसके इस कहानी में जो संकेत किया है कि जो बड़ी बहुरिया जो अकेली है, उनके हस्बैंड एक घंटे की बीमारी में मर गए हैं और तीन देवर थे, तीनों देवर लड़ाई झगड़ा करके बांट बखरा करके शहर में चले गए हैं और जो रैयतदार थे, जो खेत जोतने वाले लोग थे, उन्होंने दावा करके ज़मीन पर कब्जा जमा लिया है। तो यहाँ इस तरह के कई सारे गैप, कई सारे संकेत मिलते हैं। असल में आज़ादी के बाद जमींदारी प्रथा का खात्मा होता है, समाप्त होती है। तो जमींदारी प्रथा जब ख़त्म होती है तो जो हल जोतने वाले, जो खेती करने वाले किसान हैं, वे उनका ये दावा होता है कि खेती हम करेंगे, मालिक दूसरा कैसे होगा। इसलिए उन लोगों ने दावा कर लिया तो ज़मीन, जमींदारों की ज़मीन चली गई। एक संकेत यह दिया है आज़ादी के बाद भारत में कि क्या हुआ है, जमींदारी प्रथा टूटी, सामंती प्रथा का जब हरास होता है तो हरास में एक स्त्री पर क्या बीतती है, बड़ी बहुरिया के माध्यम से वह संकेत करता है उनकी स्थिति से कि बड़ी बहुरिया कितने कष्ट में है। और दूसरा संकेत यह है कहानी में कि वो शहर से गांव, गांव से शहर की ओर पलायन हो जाता है। गांव से शहर की ओर पलायन इसलिए होता कि तीनों भाई बांट बखरे में बड़ी बहुरिया से बांट बखरा करके अलग हो जाते हैं और इवन उनका जो जेवर जेवरात था वो भी बांट बखरे में बांट लिया जाता है। और लेखक तो यहाँ तक संकेत किया है कि जो बनारसी साड़ी है उसके भी तीन टुकड़े हुए थे, तीन टुकड़े करके उसकी उसका भी बंटवारा हुआ। तो आप देखिए कि सामंती प्रथा या जमींदारी प्रथा जब टूटती है और शहर से गांव की ओर, गांव से शहर की ओर जब पलायन होता है तो क्या-क्या दिक्कतें, क्या-क्या परेशानी, मानवीय रिश्ते संबंधों की कैसे उनके भी चिथड़े होते हैं, कैसे आ, परिवार की टूटन किस तरह की है कि एक बड़ी बहुरिया विधवा स्त्री कभी हवेली में रहती थी, आज भी हवेली में है, लेकिन कोई सुख साधन नहीं है, अकेले खाने को मुहाल है, कर्ज उधार नहीं मिल रहा है, वो अकेले तड़पने के लिए विवश है और उसके देवर देवरानी चले गए हैं शहर, वहाँ पे अपना मौज उड़ा रहे हैं और नहीं तो बीच बीच में आते हैं, जो धान पिसान होता है उसको भी उठा के ले जाते हैं, बड़ी बहुरिया का ख्याल नहीं करते हैं। आप देखें है तो यह संवाद, लेकिन संवाद में जो संवाद की मार्मिकता है, जो संवाद में जो मर्म है, जो हरगोविंद के व्यक्तित्व पर जो वो अनुभूत अनु, अनुभूत होता है, जिसको कहते हैं कि बड़ी बहुरिया का दर्द, तो बड़ी बहुरिया का अनुभव है, उसका दर्द है, लेकिन उस दर्द को, उस पीड़ा को हरगोविंद स्वयं संवाद सुनता नहीं है, बल्कि उसको जीने लगता है, अनुभूत के स्तर पर उसको ले जाता है और वहाँ वो जाकर के ये कहता है, जहाँ संवाद क्यों नहीं कह सका, ये ये सब सवाल उठता है कि संवाद जब Samvadia संवाद के लिए जाना जाता है तो बड़ी बहुरिया का संवाद मायके क्यों नहीं कहा, उस ईमानदारी का परिचय वहाँ न क्यों नहीं दिया। लेकिन संवाद हरगोविंद नहीं कहता है, वो इसलिए कि बड़ी बहुरिया उसके गांव की मर्याद हैं, मर्यादा हैं। अगर उस उसके गांव की शिकायत, बड़ी बहुरिया की दुर्दशा का चित्रण, बयान अगर वह मायके में होता तो उसके गांव की बेइज्जती होती, अपमान होता। इसलिए वह गांव की मर्याद के लिए अपने बड़ी बहुरिया के का संवाद वहाँ नहीं पहुँचाता, इसलिए कि गांव की मर्याद उसकी बदनामी होगी, उसकी जो है मर्यादा भंग होगी, इसलिए वह नहीं कहता है। और आप देखिए कि Samvadia गांव की मर्यादा के प्रति कितना सचेत है, बड़ी बहुरिया के मान सम्मान के प्रति कितना सचेत है कि यहाँ से अगर वह जाएंगी वह तो गांव वाले इस गांव जलालगढ़ के गांव को कहेंगे कि बताइए कितना निकम्मा गांव है, कितने घटिया लोग हैं, बड़ी बहुरिया को इस तरह की दुर्दशा का सामना करना पड़ा। इस मर्याद को, इस इज्जत को, इस मान सम्मान को बचाने के लिए वह संवाद नहीं करता है। असंवाद कहने के बाद से बड़ी बहुरिया खुद इस अंतर्द्वंद में थी कि मैंने कहाँ से कह दिया या मुझसे यह संवाद कहने में भूल हो गई, मैंने क्यों कह दिया, पश्चात पश्चाताप कर रही थी, लेकिन संवाद नहीं कहा। आप देखें कि आजकल की दुनिया, 21वीं शताब्दी की दुनिया, जहाँ संवाद हम संवाद जैसे लगता है इंफॉर्मेशन है, लेकिन Samvadia जो व्यक्ति है वह निठल्ला है, अकर्मण्य है, लेकिन कहता है कि मैं बड़ी बहुरिया, आप गांव की माँ हैं, मैं आपके लिए काम करूंगा, आपका सारा काम करूंगा। एक निठल्ला अकर्मण्य व्यक्ति चुनौतियों को स्वीकार करता है और काम करने की प्रेरणा उसमें आती है। मुझे लगता है आज़ाद भारत के बाद लोकतंत्र में हर व्यक्ति के का महत्व और उसकी गरिमा को रेखांकित किया है लेखक ने। दूसरी बात, जिस ईमानदारी का परिचय उसने दिया, हालांकि उसने पांच जगह, आप देखेंगे पूरी कहानी में चार पांच बार झूठ बोला है, लेकिन वह झूठ झूठ नहीं है, वह झूठ बड़े हित के लिए झूठ है। गांव, पूर्व समाज की मर्यादा के लिए उसने झूठ को नहीं, झूठ बोला है, लेकिन वह झूठ झूठ नहीं। जैसे उसके पास पैसा नहीं था फिर भी उसने कहा इंतजाम हो जाएगा। भोजन आया, भूख लगी थी, फिर भी बड़ी बहुरिया का दर्द, पीड़ा, उसको खाना खाने के लिए खाना नहीं खा पाया वहाँ पे। तीसरा, भाड़ा खर्च नहीं था, फिर भी कहा इंतजाम और व्यवस्था हो जाएगी। यह जो गांव समाज के प्रति मर्यादा, उसका मान का भाव है, जो उसकी इज्जत का प्रश्न है, वो एक निठल्ले, अकर्मण्य या बहुत कहिए कि कम स्तर के व्यक्ति Samvadia उसके प्रति कितना सचेत है, कितना ईमानदार है। और आप देखें कि यही भावना जो गांव की बेटी, एक एक की बेटी पूरे गांव की बेटी हो जाती है, जिले की बेटी हो जाती है, प्रदेश की बेटी हो जाती है, देश की बेटी हो जाती है। यह जो गांव का कंसेप्ट है, गांव की अवधारणा है, वही व्यापक होती जाती है आदमी की सोच के अनुसार। वही जिले की अवधारणा बनेगी, वही प्रदेश की अवधारणा, वही राष्ट्र की अवधारणा बनती है। वो कहते हैं ना कि हम अपने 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 अगर अपने परिवेश के बारे में हम नहीं जानते हैं, माने हम अपने बारे में नहीं जानते हैं तो विश्व के बारे में क्या जानेंगे। हम आत्मचेतस नहीं होंगे तो विश्व चेतस कैसे बनेंगे। आप ठीक उस तरह से आप देखेंगे तो हरगोविंद Samvadia सिर्फ कर्म के प्रति सचेत नहीं होता है, बल्कि गांव, पुर, समाज, परिवेश सबको यह मैसेज देता है अपने कर्म और व्यवहार के द्वारा कि लोकतंत्र में हर किसी की अपनी भूमिका है, हर किसी के अपना कार्य दायित्व है, उसे अपने कार्य दायित्व की का निर्वाह करना चाहिए। लोकतंत्र में हर एक व्यक्ति, माने कितना भी छोटा से छोटा व्यक्ति, उसकी भी अपनी भूमिका है, उस अपनी भूमिका का निर्वाह करता चले, लोकतंत्र फलेगा फूलेगा। असल में Faneeshwar Nath Renu पूर्णिया अंचल के कवि हैं, बिहार के हैं और आंचलिक कथाकार हैं। आप देखेंगे कि उनसे पहले की जो कथाकार थे प्रेमचंद, प्रेमचंद ग्रामीण जीवन के यथार्थ का चित्रण करते थे। Faneeshwar Nath Renu उनसे आगे जाते हैं, बल्कि उस विरासत का विस्तार करते हैं कि वह पूर्णिया अंचल को आंचल, अंचल मतलब एक तरह से आ, उनकी वहाँ उस अंचल विशेष क्षेत्र इलाका की बोली, भाषा, संस्कृति को अंचल शब्द से विश्लेषित किया गया है। और अंचल जब हम कह रहे हैं तो अंचल कोई छोटा शब्द नहीं है। वहाँ उस जगह की, उस इलाके की, उस क्षेत्र की सारी विशेषताएं, उसमें बोली, भाषा, रीति रिवाज। इवन आप देखेंगे इसी कहानी में दो गीत भी आए हैं।
जी।
एक गीत तो आया है कि आ, आ, हमरो संदेशवा ले जाओ रे Samvadia.
हम्म।
दूसरा आया है, दूसरा गीत आया है कि नैहर का सुख। अब इस तरह से दो गीत आए हैं। यानी कथा में वहाँ जो लोक लोक में जो गीत है उसको भी स्पेस दिया, वहाँ की जो संस्कृति है उसको भी जगह दी है। आंचलिकता इसीलिए दुनिया के मानचित्र पर रेणु ने अंचल को अंचल को दर्शाया है। ग्रामीण संवेदना के लेखक तो प्रेमचंद थे, लेकिन उस विरासत को आगे बढ़ाया रेणु ने। मैं कहानी पर वापस आना चाहता हूँ। कहानी में संवाद, जिस Samvadia का संवाद है, आप देखें कि उसकी व्यथा, उसके भाव, उसके मर्म, आज की पीढ़ी संवाद को बिना देखे बिना सुने बस कट पेस्ट करके फॉरवर्ड कर देती है। उस आज की पीढ़ी में संवाद की आ, का अर्थ देखिए, उसका उसका भाव नहीं रह जाता, उसका मर्म नहीं जा पाता। हम जो संवेद संवाद भेजते हैं, मैसेज देते हैं मोबाइल के थ्रू या अन्य माध्यमों से, उसमें भाव और मर्म नहीं रहता है। इसमें कितना बड़ा मर्म और भाव है। यानी आधुनिकता तो आई है, पर आधुनिकता ने मनुष्य को यंत्र में बदल दिया है। भाव प्रधान कहानी है, सारा मर्म सारा भाव Samvadia लेके जीता है। जो बड़ी बहुरिया ने अनुभव किया था उसी को वो स्वयं सुन करके अपने ऊपर उतारते हुए उसको अनुभव करता है। और वह संवाद की परंपरा शायद आज नहीं रह गई है। आज का मनुष्य उस संवाद के महत्व को नहीं समझ रहा। और मुझे लगता है कि यह कहानी इस स्तर पर बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए रखी गई है, तो इक्कीसवीं शताब्दी में विद्यार्थी उस भाव को समझे, उस मर्म को समझे, मानवीय रिश्तों के समझे, मनुष्यता क्या है उसको समझे।
ऐसा नहीं कि हम मशीन हो जाएंगे तो हमारी दुनिया कौन सी होगी। हम जिस पीढ़ी को, जिस गांव की बड़ी बहुरिया के लिए इतनी बड़ी चुनौती स्वीकार करता है Samvadia, उसके लिए अपनी सेवाएं अर्पित करता है कि बड़ी बहुरिया गांव की माँ हो, हमारी माँ हो, और मैं अब आपके सारे काम करूँगा। यह संवाद, यह संदेश हमारी 21वीं शताब्दी की जो नई पीढ़ी है उसको भी अपने गांव समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए, उससे प्रेरणा लेना चाहिए। और जब भी समाज, गांव, गांव, समाज, राष्ट्र, देश, जो भी, जब भी हमें उनकी सेवा की ज़रूरत पड़े, हमें अपनी सेवाएं देने के लिए स्वयं तत्पर हो जाना चाहिए। ठीक वैसे ही जैसे Samvadia ने उस दुख की पीड़ा को, बड़ी बहुरिया को सुन करके उसका हृदय परिवर्तन होता है, वह उसी तरह से हृदय परिवर्तन आज भी हमारे समय में, समाज में बहुत सारी चुनौतियां हैं। बहुत सारे, इवन आप कह सकते हैं कि बुजुर्गों के प्रति जो ओल्ड एज होम का कंसेप्ट आया है हमारे समाज में, अगर नई पीढ़ी इन मानवीय संबंधों को, मानवीय रिश्तों को ठीक ढंग से समझेगी तो अपने बड़ों का, अपने बुजुर्गों का सम्मान करेगी। और मुझे नहीं लगता कि कभी कोई युवा पीढ़ी या युवक अपने बुजुर्ग माँ बाप को कभी वृद्धाश्रम में ले जाएगा। ये हमारी वो संस्कृति और वो परंपरा का प्रतीक है Samvadia कहानी, जिसको Faneeshwar Nath Renu ने आज़ाद भारत के समय लिखा था।
सर, आज आपने कहानी बहुत सुंदरता से हमें सुनाई और उसका हमने एक क्रिटिकल एनालिसिस भी एक तरह से किया, लेकिन अब एक सवाल हमारे पास में आता है। वैसे तो सर दो तीन सवाल थे, लेकिन उनमें से कुछ सवालों के जवाब आपने पहले ही दे दिए कि Samvadia अपना संवाद क्यों नहीं दे पाया बड़ी बहुरिया की माँ को।
हाँ प्लीज़ बताएं। जी जी।
और दूसरी बात सर ये कि जो दूसरे अंचल के लोग हैं, दूसरे परिवेश के लोग हैं, चाहे वो साउथ इंडिया के हैं या किसी और देश के अंचल से हैं, जिन्हें नहीं पता इस बारे में, उनका ऐसा सोचना है कि बथुआ ही क्यों चुना गया गरीबी दिखाने के लिए।
क्या बात है। असल में बथुआ, आप अगर आप गांव की संवेदना से, गांव की संस्कृति से परिचित हो तो फुल ऑफ आयरन है। बथुआ साग जो है आयरन है, उसमें पूरा आयरन है। और गांव का आम जनता, गरीब आदमी उस समय वही होता था, खाते थे लोग। तो बथुआ इसलिए भी चुना गया है कि वो एक तरह की, एक तरह का साग है, वो वनस्पति है, साग है, और वो खेतों में आसानी से उपलब्ध हो जाती है, मिल जाती है, अपने आप उगाती है। आप समझिए, इसको कहीं, इसकी कोई खेती नहीं होती, इसको बोया नहीं जाता है, ये खरपतवार जैसे अपने आप उग जाती है।
हम्म, हम्म। अच्छा, खरपतवार जैसी अपने आप उग जाती है।
और आम आदमी उसको खेत में से उखाड़ करके जहाँ भी मिल जाता है उसको उखाड़ करके ले जाके उसको खाता है, जीता, सरवाइव करता है। यानी बड़ी हवेली की बड़ी बहुरिया जहां हजारों नौकर चाकर अपना जीवन यापन गुजारते थे, उस बड़ी बहुरिया की यह स्थिति हो गई है कि आम आदमी से भी बदतर हालत में पहुंच गई है। यानी बड़ी हवेली नाम मात्र की हवेली है और उसका जो आंतरिक ढांचा है वह बड़ा जर्जर हो गया है। जमींदारी प्रथा के अंत के बाद आप समझिए कि सामंती ढांचा किस तरह से टूटा और मनुष्य एकदम आम आदमी मजदूर की भूमिका में आ गया। बड़ी बहुरिया एक तो स्त्री है बड़ी बहुरिया, दूसरे विधवा स्त्री का समाज में उस कोई रोल नहीं रह जाता है।
जी।
ऐसी स्थिति में जहां वो नितांत अकेले हैं। उपभोक्तावादी संस्कृति कितनी भोग और उपभोग में विश्वास रखती है, आधुनिकता तो आई, पर आधुनिकता शहर भी आए, शहर बड़ी तेजी से फले फूले, आधुनिकता आई तो लोगों ने गांव की जो संस्कृति है उसको छोड़ करके शहर की ओर लोग भाग गए। लेकिन गांव की जो दुनिया थी वो इतनी अकर्मण्य, इतनी निकृष्ट दुनिया नहीं थी। उसी गांव की दुनिया का है Samvadia, उसी निकृष्ट दुनिया का जिसको लोग जो जिसको निकृष्ट माना गया वहीं का है Samvadia, उसमें किस तरह की चेतना पैदा हो रही।
हम्म।
यानी आप, मैं कहना ये चाहता हूं कि लेखक की मंशा ये है कि विकास, बदलाव, परिवर्तन सिर्फ शहरों में नहीं होता। गांव का दूर किसान, दूर गांव में बैठा हुआ एक मजदूर किसान, वह भी आज़ादी के बाद नवनिर्माण, भारत के नवनिर्माण में अपनी योगदान, अपना योगदान और अपनी भूमिका निभाना चाहता। इसलिए Samvadia का हृदय परिवर्तन अगर हो सकता है तो बाकी लोगों का क्यों नहीं हो सकता। आज़ाद भारत के समय, आज़ाद भारत में, भारत के नवनिर्माण में लोकतंत्र की स्थापना इसीलिए हुई थी कि लोक का एक एक व्यक्ति अपनी भूमिका का निर्वाह करेगा।
जी सर।
और आज यह कहते हुए संतोष भी होता है कि भारत आज़ादी के बाद से बहुत प्रगति किया है और बहुत सारे क्षेत्रों में आत्मनिर्भर है। आज हमें इससे बचना है तो सिर्फ कि हम मशीन न बन जाएं, हम यंत्र न बन जाएं, हमारी संवेदना मर न जाए, हमारी मनुष्यता न मर जाए। और मुझे लगता है यह पाठ उस दिशा में एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी पहल है, बहुत बड़ी सोच के साथ इस पाठ को एक बारहवीं कक्षा के स्तर पर लगाया गया है।
जी सर, आज हमें ये भी पता चला कि Samvadia के संवादों में छुपी जो संवेदना थी वो किस तरह से एक अ-, अकर्मण्य इंसान को एक कर्मठ इंसान में बदल देती है, और कैसे एक सोने में तोले जाने वाली बड़ी बहुरिया आज बथुआ खा करके मुफ्त में उपलब्ध होने वाली चीज चुन करके घर पे साग बना करके अपना काम चला रही है और उनकी वो हालत तो हो जाती है।
जी। जी।
अब अंत में एक संक्षेप में एक सवाल का जवाब मैं आपसे चाहूंगा सर, और वो ये कि जब उसके पास में चिड़वा होता है तो वो उसे क्यों नहीं खा पाता, वो क्यों अपने आप को मारता है?
जी। हाँ। जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आपका सही सवाल है। दरअसल उसकी गांव का एक अदना सा आदमी है Samvadia, लेकिन उसकी ईमानदारी देखिए कि उसको लगता है कि जो बड़ी बहुरिया बथुआ का साग खा के जीवन जी रही हैं, उनकी माँ ने दिया हुआ है उनको यह बासमती का चूड़ा, तो उनको उसको लगता है कि बड़ी बहुरिया का है ये, बड़ी बहुरिया की माँ ने बड़ी बहुरिया को दिया है, तो ईमानदारी उसकी है कि वह उसको टच नहीं करता है, बेहोश हो जाता है, भूख से तड़प जाता है, लेकिन वह उसको टच नहीं करता है, छूता नहीं।
हम्म। जी।
यह ये बहुत बड़ा मूल्य है, बहुत बड़ी मर्यादा का पालन है। ऐसा नहीं है कि वो भूख से बचाने के लिए खा लेता तो बड़ी बहू कुछ कह देती, लेकिन उसकी अपनी ईमानदारी है। और निचले तबके का समाज, या आप कह सकते हैं कि जो मजदूर वर्ग है, जो किसान कामगार वर्ग है, जो जिसको माने हाशिए पे रखा गया है, वह व्यक्ति ईमानदार होता है।
हम्म। हम्म। जी।
उसकी ईमानदारी भी दर्शाई गई है Samvadia के माध्यम से।
जी सर।
जी।
सर आज आप हमारे साथ जुड़े, आपने ये Samvadia की कथा हमारे दर्शकों को बताई और उसके पीछे छुपा मर्म जो है वो भी समझाने की एक बहुत ही कामयाब कोशिश की, जो कि मैं देख पा रहा हूँ हमारे दर्शकों ने बहुत अच्छे अच्छे मैसेजेस भी भेजे हैं। और कुछ एक दर्शक जिन्होंने आधे से इस सत्र को ज्वाइन किया था, मैं उन्हें कहना चाहूंगा कि आप ये वीडियो अपलोड होने के बाद में इसे दोबारा से देख सकते हैं।
जी।
सर ने वो कथा
नहीं रक्षित जी, एक और चीज़ बताऊं कि Samvadia पर कई सारे प्रोग्राम बने हैं और यूट्यूब पर बहुत सारे प्रोग्राम उपलब्ध हैं, इसको भी देख सकते हैं और उसको भी देख सकते हैं।
जी। जी सर।
ऑडियो भी हमारे पास उपलब्ध है, सीआईटी ने बनाया है, तो कई सारी सूचनाएं हैं, लोग उसको देख सकते हैं, सुन सकते हैं।
जी सर। तो वो कार्यक्रम आप हमारे दर्शकों यूट्यूब चैनल पर, हमारे NCERT OFFICIAL चैनल पर जरूर सर्च करके देखिएगा। सर आज आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद रक्षित जी, बहुत बहुत धन्यवाद, दर्शकों को भी धन्यवाद।
और दर्शकों आपको भी धन्यवाद इस सेशन में हमारे साथ जुड़ने के लिए। थोड़ी ही देर में आपके लिए लेकर के आएंगे ई पाठशाला ऐप्स फॉर एजुकेशन का एक कार्यक्रम। कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए किशोर मंच।